Hello children, how are you all? I hope you all are hale and hearty, you all are fit and fine. My name is Tana Sharma and I welcome you all to Champs Pro batch for class 6. आज हम शुरू करने जा रहे हैं अपना हिस्ट्री का चैप्टर और ये बहुत मोस्ट डिमांडेड चैप्टर था। बहुत सारे बच्चों ने कहा कि हमारे एग्जाम्स में आ रहा है and the chapter name is Ashoka the emperor who gave up the war. तो आज हम स्टार्ट करने से पहले पहले ये समझेंगे एम्पायर और एक बहुत बड़ा किंगडम में क्या फर्क होता है। किंगडम होता है जहां पे बहुत सारे किंग, जहां पे किंग्स होते हैं डेफिनेटली, जहां पे किंग की आर्मी होती है, जहां पे किंग के ऑफिशियल्स होते हैं। लेकिन एक एम्पायर क्या होता है जहां पे बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा किंगडम्स एकत्रित हो जाते हैं, यानी kingdom is a small part, empire is a very big part. तो हम इस चैप्टर को दो पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। First, in the first half जो आज का लेक्चर है उसमें सिर्फ यही समझेंगे कि ऐसा क्या हुआ या फिर आ, क्या एक एम्पायर और किंगडम में डिफरेंस होता है, कि क्या ऐसे स्टार्ट हुआ बेसिकली ashoka का एंटायर एम्पायर, ashoka जो एम्परर थे उन्होंने कैसे रूल करना शुरू किया, उनकी डायनेस्टीज क्या थी, उनके दादाजी और उनके फादर क्या करते थे, तो ये सारी बैकग्राउंड स्टोरी करेंगे। और नेक्स्ट चैप्टर में या फिर नेक्स्ट लेक्चर में इसी चैप्टर के हम ये करेंगे कि कैसे एक बड़े एम्परर ने एक वॉर को ही गिव अप कर दिया। तो सबसे पहले अ वेरी बिग किंगडम, यानी कि बहुत ज़्यादा किंगडम को एम्पायर बोला जाता है, यानी कि मोर देन वन किंगडम भी, अगर हम किंगडम्स को भी जोड़ दे, मोर देन वन किंगडम को भी जोड़ दे या प्लस कर दे तो वो एक बहुत बड़ा एम्पायर बन जाता है। यानी कि उसके अंदर बहुत ज़्यादा क्या आ जाते हैं, उसके अंदर आ जाता है बहुत ज़्यादा किंग्स और बहुत ज़्यादा जगह। क्योंकि क्या होता है, एक बड़ा एम्पायर या एक बड़ा एम्परर बनने के लिए आपको बहुत सारी जगह को कॉन्क्वर करना पड़ता है। तो किंग्स क्या करते थे, कॉन्क्वर करते थे अपनी जगह को, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है how and empire, ठीक है, एम्पायर जो कि बहुत बड़ा है, यानी कि more a number is different from a kingdom. Kingdom क्या है, एक छोटी सी जगह है या एक छोटा सा एक एक किंग है, ठीक है, और उनके ऑफिशियल्स है और उनकी प्रजा है। और एम्पायर क्या है, बहुत सारे किंग्स है, बहुत सारी जगह और उनके ऑफिशियल्स है। ये कैसे डिफरेंट होता है। अब इससे पहले कि अगर आप चैप्टर्स देखो अपने, दिस इज चैप्टर 8, इससे पहले कि आप चैप्टर्स देखोगे तो उससे पहले के चैप्टर्स क्या बोलते हैं कि वैदिक पीरियड चल रहा था, ऐसा पीरियड चल रहा था जहाँ पे बुक्स, जहाँ पे लिटरेचर, जहाँ पे पोइट्री, पोएम्स बहुत ज्यादा क्या हुई थी, बहुत ज्यादा स्प्रेड होने लग गई थी। तो उसको क्या बोला जाता है, वैदिक पीरियड, जहाँ पे अर्थशास्त्र, ठीक है, या फिर जहाँ पे वेदास पुराण लिखे गए थे, जहाँ पे कहीं ना कहीं पूजा प्रार्थनाएं और बहुत ज्यादा आ, बोलो वे ऑफ लाइफ को प्रमोट किया जा रहा था, ऐसी वे ऑफ लाइफ जो लोगों को बोला गया था कि इस चीज को अपनाओ, ठीक है। इसके बाद ये खत्म होने के बाद एक ऐसा पीरियड शुरू हुआ जहां पे लोगों ने सेटल होना शुरू कर दिया था, यानी कि अभी वैदिक पीरियड चल रहा है, वैदिक पीरियड चलते चलते दौरान ही इसके बाद का जो पीरियड था वो एक ऐसा पीरियड था जहाँ पे लोगों ने सेटलमेंट करनी शुरू कर दी थी। यानी कि जैसे मैंने आपको बताया था रिवर बैंक्स के आसपास, क्योंकि रिवर प्रोवाइड करता है वाटर और रिवर से ही होती है एग्रीकल्चर, तो ये सब उन्होंने रिवर बैंक्स पे शुरू कर दिया था करना, ठीक है। और कहाँ किया था, मोटे मोटे वर्ड्स को उठाओ तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं एंड ऑफ वैदिक पीरियड, वैदिक पीरियड का एंड हुआ और आर्यन ट्राइबल सेटलमेंट शुरू होने लग गई, ठीक है। कहाँ पे होनी शुरू हो गई, इंडो गैंजेटिक प्लेन्स पर, यानी कि ये ऐसे प्लेन्स हैं जहाँ पे इंडस और गंगा का मेल होता था और उनकी ट्रिब्यूटरीज का मेल होता था, और वहां पे क्या करते थे, वहां पे ग्रू करते थे, ठीक है, ग्रू करते थे क्या, एक तो एग्रीकल्चर और टेरिटोरियल डिवीजन, यानी कि यहाँ पे टेरिटरीज का डिवीजन होना शुरू हो गया। जैसे हम बोलते हैं ना पॉलिटिकल वे में कि ये स्टेट है वो स्टेट है, ऐसे ही टेरिटरीज बंटना शुरू हो गई थी। यानी कि थोड़ा सा वॉर लाइक सिचुएशन कि किंग बोलता था ये मेरा है, किंग बोलता था ये मेरी है, तो मेरी है एज इन की जगह मेरी है, ये पर्टिकुलर जगह मेरी, तो यानी टेरिटोरियल डिविजन होना शुरू हो गए थे। उसके बाद लाइक जनपदास, अब जनपदास क्या है, एक और वर्ड हमारे पास आया, जनपदास होते हैं ऐसे लोग जो सेटल होना शुरू हो जाते हैं। जनपदा इज मेरली, एक होता है जनपदास, एक होता है महाजनपदास, तो बेसिकली क्या अर्ली सिटीज को बोला जाता है। अब यहां से हमने दो वर्ड पिकअप किए कि वैदिक एज क्या आती है बेटा, वैदिक age my dear champs, champs pro, Vedic age एक ऐसी एज थी जहां पे बहुत ज्यादा स्क्रिप्चर्स लिखे गए, जहां पे जो प्रार्थनाएं होती थी, प्रेयर होती थी, वे ऑफ लाइफ होता था, वो स्प्रेड होना शुरू हुआ था। उसके बाद की कहानी हम पढ़ रहे हैं इस चैप्टर में, ठीक है। उसके बाद बेटा इंडो गैंगेटिक प्लेन्स की बात हुई तो मेजरली इंडो गैंगेटिक प्लेन्स जो थे वो ये थे। और प्लेन्स से हम बात करें कि प्लेन्स, अभी हमने लास्ट चैप्टर में, अभी हमने रिविजन में भी किया था कि प्लेन्स क्या होते हैं। प्लेन्स स्पेसिफिकली अगर हम नॉर्दर्न प्लेन्स की बात करें, हमने अभी ज्योग्राफी में पढ़ा था, तो नॉर्दर्न प्लेन्स क्या है, हिमालयाज के नीचे नॉर्दर्न प्लेन्स बोले जाता है। प्लेन्स की खासियत क्या है कि यहाँ पे पॉपुलेशन रहती है, और पॉपुलेशन क्यों रहती है, क्योंकि यहाँ पे होते हैं रिवर्स और उनकी ट्रिब्यूटरीज, और यहाँ पे सेटलमेंट्स होते हैं, बहुत सारे लोग रहना पसंद करते हैं, और यहाँ पे एग्रीकल्चर भी होता है, ठीक है। तो ये था हमारा इंडो गैंजेटिक प्लेन्स। और यहाँ का अगर आप बहुत क्लैरिटी में देखो तो this is upper Ganga, this is middle plain and this is Brahmaputra. तो बेसिकली अगर हम सिर्फ इंडो गैंगेटिक प्लेन्स की बात करें तो बेसिकली ये इंडस रिवर और गंगा रिवर के मेजर क्या है, मेजर सेटलमेंट है, ठीक है। तो आप ये वाला पार्ट देखो क्लियरली, ठीक है, ये है अपर गंगा वाला पार्ट, ठीक है, यहाँ पे मेजर हम बोल रहे हैं, ठीक है, प्लेन्स हैं। और अगर आप ये देखो तो यह क्या है, ये लोअर गंगा वाला, मिडिल गंगा वाला पार्ट है, ठीक है, ये स्पेसिफिकली आपको मार्क करके दिया है मैंने ताकि आप मैप वर्क भी अच्छे से करो, ठीक है। इसके बाद आ जाता है ये लोअर गंगा वाला, ठीक है। अब यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे सारी ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है, और ये ब्रह्मपुत्र प्लेन आ गया, यानी कि ब्रह्मपुत्र रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरीज का प्लेन वाला हिस्सा, यानी यहाँ पे रिवर के आसपास का जो प्लेन है, ये रिवर के आसपास का जो फ्लैट लैंड है वो कहलाता है हमारा प्लेन। तो ग्रेट प्लेन्स ऑफ इंडिया के अंदर हम मिडिल गंगा भी, ये वाला प्लाट पार्ट भी है, but this is this comes under the lower Ganga plain, ठीक है। तो इंडो गैंजेटिक प्लेन्स का मतलब क्या है, इंडस और गंगा, ठीक है। अगर हम इंडो गैंजेटिक प्लेन की बात करें तो ये होता है Indus river, Indus, alright, and river Ganga, Ganga और इंडस का मिलाप को बोलते हैं इंडो गैंजेटिक प्लेन्स, जहां पे इनकी क्या है, ट्रिब्यूटरीज हैं, इस रिवर की ट्रिब्यूटरीज हैं, और या फिर हम बोले इनके बैंक्स पे, रिवर बैंक होता है ना, देखो जैसे कि ये रिवर चल रहा है, ठीक है, रिवर का बैंक भी तो होता है, बैंक ऐसे कि रिवर के प्लेन वाली जगह, ठीक है, उसके आसपास की जगह को क्या बोलते हैं, प्लेन्स बोलते हैं। अब हम मानते हैं हमने इस वर्ड में अभी महाजनपदा भी किया और जनपदा भी किया, ठीक है। तो बेसिकली जनपदा महाजनपदा क्या होता है, एक ऐसा टर्म होता है, एक ऐसा लैंड होता है जहाँ पे लोग रहते हैं और सेटल डाउन करते हैं। तो अगर आप ये वाला मैप देखोगे my dear students, तो आप ये देखो ना कि गंगा वाला एरिया जिसको हम प्लेन बोल रहे हैं, इंडो गैंजेटिक प्लेन्स बोल रहे हैं, वहां पर ही मेजर, वहां पर ही मेजर क्या है, वहां पर ही मेजर सेटलमेंट होना शुरू हो गई, ठीक है। तो इसके अंदर हम बात क्या करते हैं, मगधा की बात करते हैं, ठीक है, मेन कुरु की बात करते हैं, पंचाला की बात करते हैं। ये सारे जो है ये बेसिकली ये सारे जो है बेसिकली जनपदा कहलाते हैं, अर्ली सिटीज कहलाती हैं, और महाजनपदा कहलाते हैं, यानी कि जो बड़ी सिटीज हैं और जो क्या है, जो रिवर के बैंक्स में सेटलमेंट करते हैं लोग, ठीक है, वो अर्ली सिटीज को इंडो गैंजेटिक प्लेन के द्वारा या उनके बैंक्स पे बनाया गया। अब आगे चलते हैं मैम, इस पूरे उसका, इस पूरे उसका हमारे ashoka वाले चैप्टर से क्या लेना देना है, रीजन बीइंग क्योंकि रीजन बीइंग क्योंकि अब ये यही तो जो जनपदाज हैं, यही जो महाजनपदाज हैं, ये छोटे-छोटे किंगडम्स में तब्दील हो गए थे। और एक एम्पायर कैसे बनता है, एक एम्पायर तब बनता है जब एक बहुत बड़ा किंग हर एक एरिया को कॉन्कर करना शुरू कर दे। तो अगर हम दो मोस्ट इंपॉर्टेंट जनपदा की बात करें, ठीक है, तो वो एक थी सबसे पहले one of the most important जनपदा वाज मगधा, ठीक है। मगधा एक बहुत बड़ा क्या था, मगधा एक बहुत बड़ा क्या बन गया था, जनपदा बन गया था, ठीक है। जनपदा यानी कि अर्ली स्टेट। अगर आप मगधा को ध्यान से देखोगे तो मगधा is here, ये मगधा है, ठीक है, यहाँ पे मैं मार्क कर रही हूँ, this is Magadha, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा क्या बन गया था, ये बहुत बड़ा एक बन गया था ये बहुत बड़ा क्या बन गया था, ये बहुत बड़ा एक जनपदा बन गया था, अर्ली सिटी बन गई थी। अब क्या हुआ था बेसिकली, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। और अब हम जब बात करते हैं मौर्यन एम्पायर की, तो बेसिकली मौर्यन एम्पायर था क्या? मौर्यन एम्पायर बेसिकली एक बहुत बड़ा किंग था, ठीक है, जिसकी ashoka की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। उनके डैड थे, उनके पापा थे बिंदुसारा, उनके दादाजी थे चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। तो चंद्रगुप्त मौर्य के अंदर मतलब दादाजी, फिर पापा, फिर उनका ग्रैंडसन, तो लीनिएज चलती आ रही थी, डायनेस्टी चलती आ रही थी। तो ये इतने पावरफुल थे। क्यों ये पावरफुल थे? क्योंकि ये एक एक करके सारी जगह को कॉन्कर करना चाह रहे थे, एक एक करके सारी जगह को कॉन्कर करना चाहते, यानी कि वॉर में जीत कर अपनी, अपने नाम कर देना चाह रहे थे। यानी कि जो भी कोई वॉर करते थे, लड़ाई होती थी, ठीक है, ये जीत जाते थे because they were powerful. और इनके जीतने के कारण क्या होती थी, वो पर्टिकुलर जगह वो इनकी हो जाती थी, यानी कि वो पर्टिकुलर किंगडम इनके अंडर आता था। ऐसे कर करके इन्होंने बहुत सारी जगह को कॉन्कर कर लिया, और बहुत सारी जगह को कॉन्कर कर करके ये क्या बन गए, ये बन गया एक एम्पायर, ये बन गया एक एम्पायर। एम्पायर क्या होता है? मिक्सचर, या फिर मिक्सचर यानी adding on to a lot of, adding on to a lot of kingdoms. तो इतने सारे किंगडम्स को जोड़ के एक बड़ा अंपायर, एम्पायर बनता है, नॉट अंपायर, एम्पायर। अंपायर होता है क्रिकेट वाला, एम्पायर होता है एक बड़ा एम्पायर क्रिएट करना, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट था मगधा। तो मैम मगधा कैसे बना, देखो अब क्या हुआ, the rise of Magadha is attributed to fertile plains, क्योंकि इसका, इसका मेन जो एरिया था, मेन जो एरिया था वो कहाँ बनता है, वो रिवर गंगा को जाता है, ठीक है। जैसे कि हमने रिवर गंगा की शुरुआत में बात की, तो रिवर गंगा से इसकी शुरुआत हुई, क्योंकि उसके बैंक्स पे यहाँ पे लोग सेटल होने लग गए, ठीक है। उसके बैंक्स पे people started settling, people settled, और इस चक्कर में जब, और ये बहुत एक अच्छी जगह यानी कि एक अच्छे लैंड माना गया, ठीक है। उसके बाद the Haryanka, Shishunaga and Nanda dynasty help in the development of the Magadha as a powerful state. अब ये कुछ ऐसे स्टेट हैं जिनका वर्णन आपकी बुक में भी किया है, ठीक है। ये कुछ ऐसे, अ, किंगडम्स हैं जिनके मिलके, ऐसी कोई डायनेस्टीज मिलकर, यानी कि वही लीनियर चल रही है, दादाजी, बेटा, फिर उनका ग्रैंडसन, ऐसे मिलके डेवलपमेंट हुई सिर्फ मगधा की। यहाँ पे हम सिर्फ मगधा की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब और कैसे राइज हुआ, अब आप देखो कि जो मौर्यन एम्पायर था, ठीक है, मौर्यन एम्पायर था जिसके अंदर ashoka रूल करता था, वो फाउंड आउट किया, वो फाइंड आउट किया गया बाय ग्रैंडफादर। ग्रैंडफादर कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य जी, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य जी ग्रैंडफादर थे। फिर इनके, इनके बेटे कौन हुए? बिंदुसारा। इनके बेटे कौन थे? बिंदुसारा। और बिंदुसारा का बेटा कौन था? ashoka.
बिंदुसारा का बेटा कौन था? ashoka. तो बेसिकली चैप्टर पूरा ashoka पे है, लेकिन वही होता है ना, किसी की स्टोरी जानने के लिए हमें बैकग्राउंड स्टोरी चाहिए होती है, तो वही है ashoka की स्टोरी है, लेकिन हम पीछे जाते हैं ये देखने की दादाजी कौन थे और दादाजी किसकी हेल्प लेते थे, ठीक है, 2300 इयर्स अगो। अब यहाँ पे देखो, there were several cities in the empire which included the capital Pataliputra, Taxila और उज्जैन। अब इस पूरे सिटी के अंदर धीरे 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 क्या हुआ, ये इतने पावरफुल हो गए क्योंकि ये हर जगह जाते थे वॉर करने, ठीक है, और हर जगह में जीत आते थे, और जब जीत गए तो इनके अंडर आ गई बहुत सारी सिटीज, और उसके अंदर इंपॉर्टेंट में इंपॉर्टेंट सिटीज कौन सी थी? सिर्फ, अ, पूरे स-, अ, आप देख रहे हो ना कि जीतते जा रहे थे, जीतते जा रहे थे वॉर में जीत, because they were very powerful. तो इनके अंदर तक्षशिला आ गई जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कैपिटल पाटलिपुत्र जो कैपिटल था, तक्षशिला और उज्जैन, ये सारी इनके अंदर आ गई, ठीक है। तक्षशिला, उज्जैन और पाटलिपुत्र या पाटलिपुत्र को हम क्या बोलते हैं? कैपिटल, कैपिटल सिटी बोलते हैं। अब ये क्या था? अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो तक्षशिला और मैम तक्षशिला और उज्जैन की हम स्पेसिफिकली बात क्यों कर रहे हैं? हम तो बहुत सारे, अ, सिटीज की बात कर सकते हैं, लेकिन जो तक्षशिला था ना बेटा, वो एक नॉर्थ वेस्ट गेटवे था, ठीक है। वो क्या था? नॉर्थ वेस्ट गेटवे था, यानी नॉर्थ और वेस्टर्न पार्ट का एक गेटवे था, यानी कि यहाँ से ही गुजरता था, ठीक है। ये क्या था? नॉर्थ वेस्ट पार्ट, यानी कि एन डब्ल्यू, नॉर्थ वेस्ट एक गेटवे था, और इसके थ्रू ही क्या होता था? गेटवे था, और इसके थ्रू ही क्या होता था? इसके थ्रू ही ट्रेड होता था, ठीक है। और उज्जैन हम देखें तो उज्जैन नॉर्थ से साउथ का गेटवे था, नॉर्थ एंड साउथ। यहाँ का अगर हमें ट्रेड करना है तो हम इस उसमें ट्रैवल करेंगे, that is north south gateway. और मेजरली हम ये गेटवे क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि हमें करना होता था ट्रेड। उस टाइम ट्रेडिंग शुरू हो गई थी, उस time official craft person probably lived in the cities, merchants रहते थे यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे मेजरली ट्रेड होता था, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट सिटीज मानी जाती है तक्षशिला और Ujjain, because they were very famous for the trade purposes. अब बात आती है कि और इन अदर एरियाज, अब मैं पूरे एम्पायर की बात करूं, ashoka एम्पायर इतना प्रॉस्परस एम्पायर था क्योंकि हर एक विलेज में फार्मर्स एंड हर्डर्स हुआ करते थे, लेकिन एग्रीकल्चर की बिल्कुल भी कमी नहीं थी, तो एग्रीकल्चर होता था। सम एरियाज के अंदर जो सेंट्रल, अ, इंडिया के अंदर आता है यानी बीच के, तो वहाँ पे फॉरेस्ट प्रोड्यूस होता था, ठीक है, यहाँ पे एनिमल, अ, गैदर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होता था। तो यानी कि हर एक चीज फूड से रिलेटेड हो, मर्चेंट्स हो, everything was happened in the empire. और ये कौन सा एम्पायर है? ये मौर्यन एम्पायर है। उसके बाद क्या है, people in different parts of the empire spoke different language. एक डाइवर्सिटी भी थी क्योंकि ये इतना बड़ा था, क्योंकि इतना बड़ा था तो डाइवर्सिटी थी, सारे लोग अलग-अलग कलर के क्लोथ्स पहनते थे, यानी सब लोग अलग लैंग्वेज स्पीक करते थे, बिकॉज अलग-अलग जगह का था ना। जैसे कि इंडिया है, इंडिया ना एक जगह है लेकिन अंदर स्टेट्स अलग हैं, लोग अलग, डाइवर्सिटी थी, तो ऐसे ही सब मिलजुल के रहते थे। और एम्पायर के अंदर, मौर्यन एम्पायर के अंदर सब अलग-अलग लैंग्वेज स्पीक करके अलग-अलग फूड खाते थे और डाइवर्सिटी आती थी। और एक और मैं आपको दिखा दूं, मौर्यन एम्पायर कुछ इस तरह दिखता था। ये सारा ब्लू पार्ट क्या था, ये सारा ब्लू पार्ट हमारा, अ, क्या कहलाता था, ये सारा ब्लू पार्ट हमारा क्या, चंद्रगुप्ता कॉन्क्वेस्ट, यानी कि चंद्रगुप्ता ने ये कॉन्क्वर करके अपने अंदर डाल दिया था और इस पूरे को हम मौर्यन एम्पायर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मौर्यन एम्पायर। मौर्यन एम्पायर यानी कि पूरा जो हमारा एक तरह से इंडिया का पार्ट है, कुछ कुछ जगह को छोड़ के, वो सारा मौर्यास के अंदर था। ठीक है, अब बेसिकली जो न्यू जनरेशन थी, अब बेसिकली जो न्यू जनरेशन थी वो तो सब ashoka के अंडर थी। तो ashoka ने उसको कैसे टैकल किया, ashoka ने वॉर क्यों गिव अप कर दिया। अब नेक्स्ट में हम ये पढ़ेंगे कालिंगा के लिए एक और जगह को उनको कॉन्क्वेस्ट करना था, दैट वाज कालिंगा। तो कालिंगा के लिए ऐसा क्या हुआ जो उन्होंने वॉर ही गिव अप कर दिया। इतना बड़ा, आज हम इस लेक्चर में ये पढ़ रहे हैं कि इतना बड़ा एम्पायर था, इतना बड़ा एम्पायर खड़ा किया, बहुत सारे उनके दादाजी ने, उनके फादर ने मदद की, लेकिन ashoka ने न्यू जनरेशन ने आके ऐसा क्या कर दिया कि उनको ऐसा लगा कि मुझे वॉर नहीं खेलना, क्योंकि मुझे वॉर को <coughs> गिव अप करना है। <coughs> Now how are empires different from kingdoms? Kingdom और एम्पायर में क्या फर्क है ये तो मैंने आपको बता दिया, एक और बार कर लेते हैं। जो एम्परर्स होते हैं, अब ये देखो ये पूरा मगधा एम्पायर है, ठीक है, जो ग्रीन ग्रीन पार्ट है, यानी कि तक्षशिला भी आता है इसमें, ये पूरा का पूरा डायनेस्टी है, ये मैं आपको दिखा चुकी हूँ। अच्छा, अब नॉर्मल सी बात है कि मैं आपको बता चुकी एम्पायर जो होता है बहुत ही बड़ा होता है और जो किंगडम होता है वो छोटा पार्ट होता है। तो एम्परर्स जो, जो किंग होता है वो किंगडम से डिनोट करता है, मतलब एक किंग और एक उसका किंगडम। और जो एम्पायर होता है वो पूरा एम्परर से डील करता है, यानी एम्परर कौन हुआ यहाँ पे, एम्परर हुआ ashoka. ठीक है, तो बात है emperors need more resources, emperors को पूरा देश चलाना है तो उनको बहुत सारे रिसोर्सेज चाहिए, उनको आर्मी ऑफिशियल्स चाहिए, उनको बिग बिग ऑफिशियल्स चाहिए जो टैक्स कलेक्ट कर सके, राइट। लेकिन ऑन द अदर हैंड जो किंग होता है वो छोटे एरिया में होता है और छोटे किंगडम के लिए होता है। ठीक है, तो ये एक मेजर डिफरेंस था किंग और किंगडम, किंग और एम्परर में, और एम्पायर और किंग और किंगडम है, yes, and empire and and the emperor. ठीक है, तो बेसिकली आज का लेक्चर यहाँ पे खत्म होता है। इस लेक्चर में हमने यही पढ़ा कि किंग और किंगडम, एम्पायर और एम्परर क्या होता है। ये एम्परर जो एम्परर था ashoka, और जो इतना बड़ा एम्पायर था वो कैसे शुरुआत हुई, ठीक है। और इस एम्पायर में किसी भी चीज़ की कमी नहीं थी, भले ही लोग अलग हों लेकिन इस एम्पायर में कमी नहीं थी। और मगधा एक ऐसी जगह थी जहां से उसके डेवलपमेंट से ही ये पूरा का पूरा कहते हैं ना कंट्रोल में था। पाटलिपुत्र कैपिटल था और ये पूरा का पूरा जो था ये पूरा एक ट्रेड, एक मिक्सचर था, ट्रेड भी होता था यहाँ पे, फॉरेस्ट प्रोड्यूस भी होता था यहाँ पे, फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो होता था वो फॉरेस्ट एरिया से कलेक्ट किया जाता था, आर्मी से, ऑफिशियल से, और बहुत ही अच्छा मैनेज चल रहा था। एक कलिंगा एक ऐसी जगह थी जहां पे अब नेक्स्ट वॉर और कॉन्क्वेस्ट करना था। नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं वो कैसे ashoka ने किया, क्या किया, नहीं किया, चैप्टर के नाम से गिव अप कर दिया, क्यों किया, we will see in the next lecture. Till then my dear little champs pro, bye bye, see you in the next lecture.